तो पंद्रह सौ रुपये के अंडर में काफ़ी एक घमासान युद्ध हम शुरू करने वाले हैं। यहाँ पे मेरे पास काफ़ी best tws आ चुके हैं पंद्रह सौ रुपये के अंडर में। पहले हमारे पास dizo का यहाँ पे बड्जी, उसके बाद है oppo का एनको बड्स। ये जो है यहाँ पे आपको सेल में दोनों ही तेरह सौ रुपये के मिल रहे हैं। मेरा नाम है तन्मय, आप देख रहे हैं Tech Unique. चलिए युद्ध शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं यहाँ पे बात करने वाला हूँ प्राइसिंग की। प्राइसिंग जो है वो काफ़ी बढ़िया यहाँ पे दोनों का ही दिया हुआ है। प्राइसिंग यहाँ पे जो है इन दोनों प्रोडक्ट्स के हिसाब से काफ़ी बढ़िया है। दोनों में ही जो है आपको तेरह सौ रुपये की प्राइसिंग मिलती है। दोनों ही प्रोडक्ट यहाँ पे आपको फ्लिपकार्ट पे मिल जाएंगे। ओवरऑल जो है अब कंपैरिजन शुरू कर लेते हैं। सबसे पहले बात करेंगे यहाँ पे बिल्ड क्वालिटी की। यहाँ पे आप देख सकते हैं साफ साफ कि दोनों में जो है काफ़ी डिफरेंट, काफ़ी अलग फिनिशिंग देखने को मिलती है। जैसे कि आप देख सकते हैं dizo का जो बड्जी है यहाँ पे आपको मैट फिनिशिंग, काफ़ी एक क्लासिक लुक, काफ़ी एक यहाँ पे फॉर्मल लुक देखने को मिलता है। dizo का जो यहाँ पे बड्स है बहुत ही अच्छा लुक देता है, यहाँ पे बहुत ही प्रीमियम फील देता है यहाँ पे आपको। और dizo वालों ने यहाँ पे जो है काफ़ी अच्छी तरीके से डिज़ाइन करा है इसको। बड्स भी आपको यहाँ पे मैं दिखा देता हूँ। बड्स आप देख सकते हैं यहाँ पे जो है ग्लॉसी फिनिश के साथ आता है बड्स, और यहाँ पे आपको रेनबो डिज़ाइन देखने को मिलता है बड्स में, जो कि काफ़ी ज़्यादा बढ़िया फिनिशिंग, काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लगता है यहाँ पे देखने में। ओवरऑल इसका शेप, इसका यहाँ पे डिज़ाइन, इसका यहाँ पे बिल्ड क्वालिटी बहुत ही ज़्यादा प्रीमियम फील होता है। तेरह सौ रुपये के अंडर में काफ़ी तगड़े tws यहाँ पे dizo के बड्स ही हैं। वहीं पे अगर मैं बात करूँ oppo enco buds की, तो गाइस यहाँ पे आपको ग्लॉसी फिनिश देखने को मिलता है। यहाँ पे जो है आपको स्क्रैचेस वगैरह देखने को मिलेंगे, बट गाइस ये जो स्क्रैचेस वगैरह हैं नोटिस तभी होंगे जब आप इन्हें लाइट में लेकर के जाएंगे, वरना ये स्क्रैचेस जो है बिल्कुल भी नोटिस नहीं होते हैं। बाकी यार यहाँ पे इसकी प्लास्टिक की क्वालिटी बहुत ही ज़्यादा बढ़िया है, और यहाँ पे जो लिड की क्वालिटी है वो भी काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। हिंज भी काफ़ी अच्छा दिया हुआ है। बड्स के शेप की अगर बात करूँ तो गाइस यहाँ पे आप देख सकते हैं बड्स की जो शेप है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। ये जो बड्स हैं आपके कानों में इतने अच्छे तरीके से फिट होते हैं, बहुत ही अच्छे तरीके से जो है ये कानों में फिट होते हैं, और यहाँ पे आपको कंफर्टेबल भी लगते हैं कानों में। मुझे जो है ये ईयरबड्स बहुत ही ज़्यादा कंफर्टेबल लगते हैं, मैं इनको पहन कर सो भी सकता हूँ, इतने कंफर्टेबल हैं ये ईयरबड्स। ओवरऑल यहाँ पे जो है ईयरबड्स oppo के काफ़ी अच्छे बिल्ड क्वालिटी के साथ और काफ़ी अच्छे कंफर्ट के साथ आते हैं। बाकी आप यहाँ पे देख सकते हैं दोनों के भी यहाँ पे डिज़ाइन में काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस है। dizo जो है वो यहाँ पे आप ऐसे ओपन करते हैं, जो आप एक हाथ से भी कर सकते हैं, ऐसे एक हाथ से आप ओपन कर सकते हैं, वरना जो है आपको यहाँ पे oppo में जो है दो हाथ यूज़ करना पड़ेगा लिड को ओपन करने के लिए। तो यहाँ पे ये जो है एक काफ़ी बड़ा डिफरेंस है dizo और oppo के बीच में। आगे बढ़ते हैं कनेक्टिविटी के साथ। यहाँ पे आपको dizo में देखने को मिलता है ब्लूटूथ 5.0 और आपके यहाँ पे oppo में देखने को मिलता है ब्लूटूथ टू प्लस। यहाँ पे जो oppo है वो काफ़ी जल्दी कनेक्ट होता है आपके फ़ोन के साथ, बहुत ही इंस्टेंट पेयर होता है। जैसे ही आप इसके ये लिड को ओपन करते हैं वैसे ही ये जो है कनेक्ट हो जाता है फ़ोन के साथ इंस्टेंटली, कोई भी यहाँ पे लेटेंसी कनेक्टिविटी में देखने को नहीं मिलती है। वहीं पे आपको जो है dizo में भी काफ़ी फास्ट कनेक्टिविटी होती है, हालांकि दोस्तों यहाँ पे जो है हल्का सा स्लो है, एक दो सेकंड का एकदम स्लो आपको देखने को मिलता है, वो आपको यहाँ पे महसूस भी नहीं होगा अगर आप यहाँ पे नॉर्मल यूज करते हैं तो। तो ओवरऑल जो है यहाँ पे दोनों की भी कनेक्टिविटी काफ़ी ज़्यादा फास्ट है। वहीं पे अगर मैं बात करूँ कोडेक्स की तो गाइस यहाँ पे जो है dizo में आपको एसबीसी तक का कोडेक देखने को मिलता है और आपको यहाँ पे oppo में देखने को मिल जाता है एएसी का कोडेक। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं oppo में जो है एक कोडेक ज़्यादा देखने को मिलती है, तो ये चीज़ यहाँ पे काफ़ी एक डिफरेंस देखने को मिलता है। इसी कारण से यहाँ पे जो है साउंड क्वालिटी में भी आपको डिफरेंस देखने को मिलती है। अब साउंड क्वालिटी की बात कर लेते हैं। यहाँ पे जो है dizo का जो बड्स है काफ़ी ज़्यादा लाउड है, काफ़ी ज़्यादा अच्छे ट्रेबल्स के साथ दिया गया है। अगर आप dizo में गाने सुनते हैं, बॉलीवुड म्यूजिक अगर आप सुनते हैं तो आपको जो है एकदम बढ़िया क्वालिटी का साउंड सुनने में आएगा। जो छन-छन वाली आवाज़ होती है, जो ट्रेबल्स होती है, वो काफ़ी अच्छे तरीके से ट्यून करा गया है dizo के बड्स जी में। और साथ और साथ में dizo के बड्स जी जो है थोड़े से बेसी साइड में थोड़ा सा आपको ज़्यादा बेस देखने को मिलता है dizo के बड्स जी में। यहाँ पे क्लैरिटी भी अच्छी है, बट गाइज यहाँ पे क्लैरिटी में जो है हल्का सा कम रह जाता है as compare to Oppo. Oppo की बात कर लेते हैं। oppo में आपको क्लैरिटी dizo के कंपैरिजन में काफ़ी अच्छी देखने को मिलती है। हालांकि oppo का जो वॉल्यूम है वो काफ़ी ज़्यादा बैलेंस्ड है। oppo जो है एकदम प्रॉपर जैसा गाना बनाया गया था स्टूडियो में वैसा आपको सुनाता है। यहाँ पे बहुत ही बैलेंस साउंड क्वालिटी यहाँ पे रखता है oppo. कोई भी जो है यहाँ पे एक्स्ट्रा इफेक्ट नहीं लगाता साउंड के बाद। जैसे ही यहाँ पे स्टूडियो में से निकल करके आता है गाना, जो नेचुरल आवाज़ होती है वो आपको यहाँ पे सुनाता है। मैंने सेम गाना यहाँ पे दोनों भी ईयरबड्स में एक एक ईयरबड कान में लगा करके सुना, मुझे जो है यहाँ पे एक बहुत ही बड़ा डिफरेंस दिखा है। यहाँ पे जो सिंगर का आवाज़ था, जो यहाँ पे गाने का पूरा यहाँ पे साउंड स्टेज था, वो यहाँ पे oppo में जो है काफ़ी अच्छा नेचुरल सुनने में आ रहा था। जैसा यहाँ पे सुनने में आना चाहिए वैसा यहाँ पे आ रहा था, एकदम नेचुरल साउंड है। वैसे ही यहाँ पे जो dizo में जो है आपको बहुत ही बेसी और एक ऐसा इफेक्ट दिया गया है dizo में जो कि यार आपको यहाँ पे थोड़ा सा एनहेंस करके दिया गया। तो यहाँ पे जो वोकल्स है, जो यहाँ पे सिंगर्स है, उनकी आवाज़ जो है थोड़ा सा चेंज हो जाता है। जैसे कि अगर अरिजीत सिंह गा रहा है तो आपको यहाँ पे जो है थोड़ा सा अलग सुनाई देगा, थोड़ा सा ट्रेबल जो है ज़्यादा सुनाई देंगे, बेस जो है यहाँ पे थोड़ा सा ज़्यादा बूस्ट किया हुआ रहेगा, सारी चीज़ें यहाँ पे थोड़ी सी बूस्ट करी हुई है। तो यार यहाँ पे जो है कुछ यहाँ पे ऐसा आपको इफेक्ट देखने को मिलता है इसके साउंड क्वालिटी में। बाकी अगर आपको नेचुरल साउंड क्वालिटी चाहिए, अगर आप एक ऑडियो फाइल हैं जिनको एकदम साउंड क्वालिटी के बारे में एकदम पर्टिकुलरली सारी चीज़ें पता है, वो यहाँ पे oppo enco buds के साथ जा सकते हैं। यहाँ पे आपको जो है बैलेंस्ड साउंड क्वालिटी देखने को मिलती है। यहाँ पे जो है बेस को ज़्यादा बढ़ाया नहीं गया है, ट्रेबल्स को ज़्यादा एनहेंस नहीं करा गया है, एकदम सारी चीज़ें बैलेंस में रखी गई है, जो कि यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा नेचुरल साउंडिंग लगती है। जो एक्चुअल में सिंगर का आवाज़ होता है वो आपको यहाँ पे oppo enco buds में सुनाई देती है। तो ये जो चीज़ है मुझे काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लगी है। हालांकि दोस्तों काफ़ी सारे लोगों को जो है dizo के बड्स जी का आवाज़ पसंद आने वाला है, क्योंकि यहाँ पे एनहेंस्ड बेस, एनहेंस्ड ट्रेबल्स काफ़ी सारे लोगों को पसंद आता है। तो यहाँ पे मैं कहना चाहूँगा सिंपली कि यहाँ पे दोनों का भी जो साउंड क्वालिटी है वो अच्छा है, बस आपके ऊपर निर्भर करता है कि आपका कैसा टेस्ट है साउंड क्वालिटी का। अगर आपको ज़्यादा बेस, ज़्यादा एनहेंस्ड साउंड क्वालिटी पसंद है तो आप यहाँ पे जा सकते हैं dizo के बड्स जी के साथ। बट अगर आपको यहाँ पे जो है आप एक ऑडियो फाइल है, आपको यहाँ पे जो है ज़्यादा लाउड म्यूजिक नहीं पसंद, आपको नेचुरल साउंड क्वालिटी ज़्यादा पसंद है, तो आपको यहाँ पे जाना चाहिए oppo enco buds के साथ। ये जो है आपको नेचुरल साउंड क्वालिटी देंगे, एकदम जैसा आपको सिंगर गाता है वैसे ही आपको यहाँ पे सुनाई देगा, कोई भी डिफरेंस देखने को नहीं मिलेगा। तो यार ये था यहाँ पे साउंड क्वालिटी के मामले में। ओवरऑल मैं कहना चाहूंगा दोनों की भी साउंड क्वालिटी अच्छी है। साउंड क्वालिटी की बात कर ही लिए तो गाइस यहाँ पे माइक्रोफोन की बात कर लेते हैं। यहाँ पे दोनों में भी जो है काफी अच्छे क्वालिटी के माइक्रोफोन्स दिए गए हैं। हालांकि दोस्तों oppo में जो है आपको एचडी क्वालिटी का माइक्रोफोन दिया गया है। तो गाइस यहाँ पे जल्दी से दोनों की भी ईयरबड्स के माइक्रोफोन सैंपल को सुन लेते हैं।
तो अभी अभी जो आवाज सुन रहे हैं वो यहाँ पे रिकॉर्ड हो रहा है dizo के बड जी से। यहाँ पे जो है मैं इंडोर कंडीशंस में रिकॉर्ड कर रहा हूँ। मैंने यहाँ पे फैन ऑन रखा है ताकि आपको यहाँ पे सुनाई दे कि कितना जो है फैन का नॉइज ये कैप्चर करता है। बाकी आप यहाँ पे सुन करके जज कर सकते हैं मेरा आवाज कैसे आपको सुनने में आ रहा है इस ईयरबड के माइक्रोफोन के थ्रू। यहाँ पे जो है ऐसी साउंड क्वालिटी आपको मिलेगी जब आप यहाँ पे कॉलिंग पे बात करेंगे, जब आप यहाँ पे वीडियो कॉल करेंगे तो आपको ऐसे साउंड क्वालिटी आएगा इसके माइक्रोफोन के थ्रू। जो आवाज सुन वो यहाँ पे रिकॉर्ड हो रहा है oppo enco buds के माइक्रोफोन से। और गाइस यहाँ पे जो है मैंने फैन ऑन रखा है ताकि आपको यहाँ पे पता चले कि कैसा जो है फैन का नॉइस आपको सुनने में आ रहा है, मेरा आवाज आपको कैसे आ रहा है वो सब आप यहाँ पे सुन करके जज कर सकते हैं। इसमें जो है आपको एचडी क्वालिटी के माइक्रोफोन दिए गए हैं और मुझे जो है इसके माइक्रोफोन काफी ज्यादा पसंद आते हैं। कॉलिंग वगैरह में जो है आपको ऐसा साउंड क्वालिटी सुनने में मिलेगा इसके माइक्रोफोन के थ्रू। तो आपको यहाँ पे सुन करके जज करना है कि कैसे जो है आपको इसका माइक्रोफोन का क्वालिटी मिलता है। बाकी यार यहाँ पे जो है आप कमेंट सेक्शन में मुझे लिख के बता सकते हैं किसका माइक्रोफोन आपको ज्यादा पसंद आया है।
कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स की बात करूँ तो गाइस यहाँ पे जो है दोनों में भी आपको सेम सेम से ही एक्स्ट्रा फीचर देखने को मिलते हैं। दोनों में भी आपको गेमिंग मोड मिल जाता है, दोनों में ही आपको जो है यहाँ पे IPX की रेटिंग मिलती है। हालांकि दोस्तों यहाँ पे dizo में आपको IPX4 की रेटिंग मिलती है और आपको यहाँ पे oppo में IPX54 की रेटिंग मिलती है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि oppo जो है थोड़ा सा आगे निकल जाता है। oppo में आपको डस्ट एंड वाटर रेजिस्टेंट दोनों मिलता है। साथ में जो है यहाँ पे आपको दोनों में ही गेमिंग मोड मिल जाता है और दोनों में ही आपको जो है एक ऐप का सपोर्ट मिलता है। रियलमी लिंक का ऐप का सपोर्ट है dizo के बड जी में और यहाँ पे oppo में जो है हे मेलोडी ऐप का सपोर्ट आपको मिल जाता है। आगे बढ़ते हैं बैटरी लाइफ एंड चार्जिंग की तरफ। यहाँ पे जो है आपको दोनों में ही काफी अच्छी बैटरी लाइफ देखने को मिलती है।
सबसे पहले बैटरी क्वांटिटी देख लेते हैं। यहाँ पे जो है dizo में आपको केस में देखने को मिलता है 380 एट की बैटरी और आपको यहाँ पे जो है बड्स में देखने को मिलता है 43 एमएएच की बैटरी। अब oppo की बात कर लेते हैं। oppo में आपको केस में देखने को मिलता है 400 mAh की बैटरी और आपको यहाँ पे जो है बड्स में देखने को मिलता है 40 mAh की बैटरी। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि oppo जो है साफ साफ जीत जाता है, बट यार यहाँ पे बड्स में जो है ज़्यादा बैटरी लाइफ देखने को मिलती है dizo में। तो यहाँ पे काफ़ी एक अच्छा बैलेंस बना हुआ है दोनों में ही। तो यहाँ पे बैटरी के मामले में दोनों भी काफ़ी ज़्यादा एक दूसरे को टक्कर दे रहे हैं और मुझे ऐसा लगता है कि दोनों भी tws जो है आपको सेम से ही बैटरी परसेंटेज या फिर मैं कहूँ बैटरी लाइफ देंगे। ओवरऑल जो है मैंने दोनों को भी यूज़ करा है, तो मुझे ऐसा लगता है कि यहाँ पे दोनों ही ईयरबड्स, दोनों ही tws जो है यहाँ पे आपको एक दिन का मैक्सिमम बैटरी बैकअप दे सकते हैं। तो ओवरऑल मैं ये कहना चाहूँगा कि यहाँ पे जो है दोनों भी tws काफ़ी ज़्यादा एक दूसरे को टक्कर देते हैं, दोनों में भी काफ़ी ज़्यादा जो है यहाँ पे अच्छा कंपटीशन दिया गया है। हालांकि दोस्तों यहाँ पे थोड़े थोड़े जो छोटे छोटे डिफरेंसेस देखने को मिलते हैं वो यहाँ पे मैटर करते हैं। तो अगर आपको जो है यहाँ पे वो छोटे छोटे डिफरेंसेस मैटर करते हैं तो गाइस यहाँ पे आपको देखना चाहिए कौन सा बाय करना है, वरना यार आपको यहाँ पे टेस्ट पे निर्भर करता है कि आपके साउंड का टेस्ट कैसा है। अगर आपको ज़्यादा बेस पसंद है तो आपको यहाँ पे जाना चाहिए dizo के बड जी के साथ। यहाँ पे जो है बेस काफ़ी ज़्यादा एनहेंस कर दिया गया है, इतना ज़्यादा एनहेंस किया है कि यहाँ पे जो सिंगर का आवाज़ है वो भी यहाँ पे जो है थोड़ा सा बेस के नीचे दबता है। वहीं पे यार oppo में जो है यहाँ पे आपको नेचुरल साउंड क्वालिटी मिलती है, जैसा सिंगर गाता है वैसा ही आपको यहाँ पे सुनाई देता है oppo के एनको बड्स में। तो यहाँ पे आपके साउंड के टेस्ट के ऊपर निर्भर करता है कि आपको ज़्यादा बेस पसंद है या आपको ज़्यादा नेचुरल साउंड क्वालिटी पसंद है। तो यार ओवरऑल यही था मेरा यहाँ पे कंपैरिजन। अगर आपको यहाँ पे इन दोनों में से कोई भी tws बाई करना है, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, वहां से जाके आप बाई कर सकते हैं। यहाँ पे आप जो है सबसे बड़ा सवाल, 100 करोड़ का सवाल ले लेते हैं, जो है यहाँ पे कौन सा सबसे बेस्ट है। तो मेरे हिसाब से यहाँ पे मैं कहना चाहूँगा, मेरे हिसाब से ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है, मेरे हिसाब से मैं कहना चाहूँगा कि यहाँ पे जो oppo का एनको बड्स है वो थोड़ा सा ज़्यादा बेटर लगा है मुझे। यहाँ पे जो एक्चुअल साउंड होता है, जो एक्चुअल नेचुरल साउंड होता है, जो आपको यहाँ पे असली में सुनने को आना चाहिए गाने वगैरह में, वो आपको यहाँ पे देखने को मिलता है oppo enco buds में। और वहीं पे जो है नेटफ्लिक्स वगैरह देखने में भी काफ़ी सही लगता है, क्योंकि नेटफ्लिक्स वगैरह में क्या होता है कि आपको नेचुरल आवाज़ अगर सुनने को मिलती है तो काफ़ी अच्छा लगता है, काफ़ी एक अच्छा एक्सपीरियंस बनता है आपका। वहीं पे यार dizo का जो बड जी जो है यहाँ पे आपको जो है बहुत ही ज़्यादा बेस मिलता है। इसी कारण से जो है जब आप नेटफ्लिक्स वगैरह देखते हैं, जब आप सीरीज़ वगैरह देखते हैं, तब यहाँ पे जो है वो डायलॉग वगैरह जो है वो यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा बेस के साथ आते हैं, तो वो थोड़ा सा यहाँ पे ख़राब एक्सपीरियंस रहता है। बाकी यार यहाँ पे जो है अगर आपको बेस पसंद है, किसी किसी लोगों को बेस पसंद होता है, तो इसलिए मैं कह रहा हूँ कि यहाँ पे जो है अगर आपको बेस पसंद है तो आपको यहाँ पे डेफिनेटली जाना चाहिए dizo के बड जी के साथ। इतना था मेरे कंपैरिजन में। अगर आपको कंपैरिजन पसंद आया तो नीचे लाइक बटन दबाना मत भूलिएगा और दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम और आपका दिन शुभ रहे।